नमस्कार, काम की बात देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अंजलि यादव। जापान ने भारत के सहित कई देशों के लिए आधिकारिक तौर पर E-VISA की शुरुआत कर दी है। जी हाँ, जापान में इस तरह की एक नई शुरुआत जो है वो की गई है। जापान ने भारत के सहित कई देशों के लिए आधिकारिक तौर पर जो है वीजा, E-VISA की शुरुआत की है, E-VISA प्रोग्राम की शुरुआत की है और यह सिंगल एंट्री वीजा 90 दिनों तक की वैलिडिटी प्रदान करता है और विशेष रूप से हवाई मार्ग से जापान में एंट्री करने की योजना बनाने वाले ऑर्डिनरी पासपोर्ट रखने वाले यात्रियों के लिए डिजाइन किया गया है। यह जापान में शॉर्ट टर्म टूर के लिए जाने वाले लोगों के लिए वीजा प्राप्त करने की प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करता है। इसके तहत जापान E-VISA सिस्टम के माध्यम से E-VISA यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वीजा की शुरुआत की गई है। तो आइए अब जानते हैं कि जापान E-VISA के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। जापान E-VISA के लिए अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो कई देशों और कई रीजन के लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें Australia, Brazil, Cambodia, Canada, Saudi Arab, Singapore, दक्षिण अफ्रीका, ताइवान, यूएई, यूके, यूएस के साथ साथ भारतीय नागरिक और विदेशी नागरिक भी शामिल हैं। शॉर्ट टर्म वीजा से छूट प्राप्त लोगों को छोड़कर ऊपर बताए सभी देशों या रीजन के निवासी जापान E-VISA वेबसाइट के माध्यम से E-VISA के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि E-VISA अप्लाई करने का तरीका क्या है। आवेदन शुरू करने के लिए जापान वीजा एप्लीकेशन सेंटर की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। फिर अपनी यात्रा के लिए सही वीजा और जमा करने के लिए सही आवश्यक डॉक्यूमेंट जो है वो चुनें। उसके बाद जरूरी वीजा और डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करें। ऑनलाइन वीजा अप्लाई के लिए जो भी आवश्यक जानकारी है उससे दर्ज करें। आपके वीजा आवेदन के रिजल्ट के बाद रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर जो है वो भेज दिया जाएगा। इसके बाद आपको ईमेल के द्वारा नोटिफाई किया जाएगा और वीजा का फीस का जो पेमेंट होगा वो आपको पे करना होगा। वीजा फीस पेमेंट हो जाने के बाद E-VISA के जारी कर दिया जाएगा और इस आवेदन प्रक्रिया के दौरान किसी से इंटरव्यू के लिए आवेदक के निवास स्थान के आधिकारिक क्षेत्र वाले जापानी विदेशी प्रतिष्ठान में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने का अनुरोध भी किया जा सकता है। तो E-VISA के लिए सफल आवेदकों को उनके पासपोर्ट पर लगे पारंपरिक वीजा के बजाय एक इलेक्ट्रॉनिक वीजा प्राप्त होगा। हालांकि परिचालन प्रक्रिया के हिस्से के रूप में यात्रियों को हवाई अड्डे पर पहुंचने पर अपने फोन पर वीजा जारी करने की सूचना प्रदर्शित करनी आवश्यक होगी। ये इन, इन दिशा निर्देशों का पालन करके और निर्धारित मापदंडों को पूरा करके भारतीय यात्री जापान पर्यटक E-VISA को सुरक्षित प्रक्रिया किसे आसानी से पूरा कर सकते हैं। तो अगर आपको भी जापान घूमने का मन है तो आपके लिए ये एक अच्छा मौका हो सकता है। तो फिलहाल काम की बात में इतना ही, यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।